आइए जानते हैं फैक्ट्री में sprite कैसे बनाई जाती है। सबसे पहले sprite को बनाने के लिए पानी को कार्बोनेट किया जाता है। उसके बाद उसमें शुगर, प्रिजर्वेटिव्स, फ्लेवर्स साथ ही कुछ खास इंग्रेडिएंट्स को डाला जाता है और फिर sprite का लिक्विड बनकर तैयार हो जाता है। अब बारी आती है बॉटल की। बॉटल बनाने के लिए एक ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता है। उसी ट्यूब में प्रेशर डाला जाता है जिससे वो बड़ा हो जाता है। इसके बाद एक मशीन इसमें sprite भरेगी, वहीं दूसरी मशीन से सील्ड पैक करेगी। अब एक कंटेनर की मदद से इन सबको बाहर निकाल लिया जाएगा। उसके बाद सभी पर लगाई लगाई जाएगी sprite की पॉलीथिन और उस पॉलीथिन पर छोटी सी हीट डाल के बॉटल पर चिपका दिया जाता है। उसके बाद बारी आएगी लास्ट मशीन की, जो इसे सील्ड पैक करेगी और उसे कार्डबोर्ड में बंद करेगी। और भाई हो गई sprite बिल्कुल तैयार मार्केट में जाने के लिए। वैसे आपको कौन सी ड्रिंक पसंद है कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।